नमस्कार दोस्तों, मैं विकास मल्होत्रा स्वागत करता हूं आपका Lal Kitab Astro Centre चैनल पर। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि पितृपक्ष चल रहा है और उस पर कुछ उपाय हमने आपके साथ ऑलरेडी शेयर किए हैं अलग-अलग वीडियोस में। पितृपक्ष में हमारा मकसद यही है कि कुछ ना कुछ अच्छे काम करके हम अपने पितरों को श्रद्धांजलि अर्पित करें। अगर किसी तरह से हमें पितृदोष संबंधित या पितृ ऋण संबंधित कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो उनका निवारण कर सके। आज के वीडियो में बात कर रहा हूँ मछली को किस तरह से अलग-अलग वस्तुएं देकर आप अपनी ग्रह संबंधी प्रॉब्लम्स भी हल कर सकते हैं और अपने पितरों को श्रद्धांजलि भी दे सकते हैं। भगवान विष्णु ने एक बार मत्स्य का अवतार लेकर मनुष्य जाति के अस्तित्व को जल प्रलय से जाने से बचाया था। इसी वजह से मछली को श्राद्ध पक्ष में कुछ ना कुछ खिलाने की परंपरा तभी से चली आ रही है। मछली को आप क्या-क्या खिला सकते हैं, कुछ आ, मैं उपाय अपने हिसाब से आपके साथ बात कर रहा हूँ इस वीडियो में। आ, आप जो भी आपसे उपाय हो आप वो ज़रूर करें, मगर कोशिश करें जिस तरह से बताया जाए उसी तरह से करें। सबसे पहले तो जो सबसे अच्छा उपाय है पितरों को श्रद्धांजलि देने का, श्राद्ध पक्ष में वैसे भी कहा जाता है कि जो भी आप पितरों के भोजन के लिए सामग्री बनाएंगे उसमें से कुछ ना कुछ मछली को भी देना चाहिए। इसका सबसे अच्छा तो रास्ता यही है कि आप चावल का आटा गूंथ लें अच्छे से और चावल के आटे से छोटे-छोटे लड्डू बना लें या गोली बना लें, आप उसको कह सकते हैं। और वो गोली आप किसी भी तालाब में जहाँ पर मछलियाँ होती हैं वहाँ पर वो गोलियाँ डाल सकते हैं। ये सबसे अच्छा उपाय है पितरों को श्रद्धांजलि अर्पित करने का। और मछलियों को भोग लगाकर आप कहीं ना कहीं भगवान विष्णु का समर्थन भी लेते हैं, क्योंकि भगवान विष्णु ने मत्स्य अवतार लिया था, तभी से ये प्रथा चली आ रही है कि चावल के छोटे-छोटे लड्डू बनाकर उन्हें जल में विसर्जित कर दिया जाता है ताकि जो जल में रहने वाले जीव हैं वो उसको खा सकें। तो सबसे पहला उपाय तो ये किया जा सकता है। दूसरा, अगर आप शनि की साढ़े साती से कुछ परेशान हैं, क्योंकि जो मछली होती है वो शनि से संबंधित है, तो अगर आप शनि की साढ़े साती से परेशान हैं या नौकरी में आपके बहुत ज़्यादा परेशानियां चल रही हैं या व्यापार ठीक से नहीं चल रहा, तो इसका एक इस, बहुत अच्छा उपाय है, आप गेहूं के आटे की गोलियां बना लें। छोटी-छोटी गोलियां बनाकर जहां पर भी मछलियां होती हैं आप उन्हें डाल दें। पितृपक्ष में डालेंगे तो कहीं ना कहीं आप, क्योंकि मछलियों को दाना दे रहे हैं, मछलियों को खाना दे रहे हैं, तो पितरों तक आपका श्रद्धांजलि भी पहुंच गई और आपका उपाय भी हो गया। ये आप कर सकते हैं और ये जो है शनिवार वाले दिन करना सबसे अच्छा रहेगा। दोस्तों, एक बात और ध्यान रखिए कि पितृपक्ष में जो भी उपाय किए जाते हैं, सबसे अच्छा जो काल होता है उसे कुतुब काल कहते हैं, जो कि दिन में ग्यारह बजकर करीब छत्तीस मिनट से लेकर बारह बजकर चौबीस मिनट तक होता है। तो अगर आप इस दौरान कोई उपाय कर लेते हैं तो सबसे अच्छा माना जाता है कि आप इस दौरान अगर वो उपाय कर सके, लेकिन अगर संभव नहीं है तो आगे पीछे करके कर ले, सूर्योदय से सूर्यास्त के बीच में कभी भी कर लें, उपाय होना चाहिए, उपाय आपको लाभ कहीं ना कहीं प्रदान करेगा। अब बहुत से व्यक्ति ऐसे हैं जो कर्ज की समस्या से गुजर रहे हैं या फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा रहती हैं, तो उनके लिए एक उपाय बता रहा हूं। या ऐसा भी है किसी किसी की पत्री के अंदर राहु की पोजीशन बहुत ख़राब है या केतु की पोजीशन बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो या राहु केतु से संबंधित कुछ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो इसके लिए एक उपाय बता रहा हूं। आप इसके लिए जौ का आटा ले लीजिए। जो जौ वस्तु है वो राहु से संबंधित है। इसमें थोड़े से काले तिल मिला लीजिए। तिल जो होते हैं वो केतु से संबंधित माने जाते हैं। तिल मिला लीजिए, काले तिल, दोनों को मिक्स करके, अच्छे से मिक्स करके आटा गूंद लीजिए। और आटा गूंदने के बाद आपने उसकी गोलियां बना ली छोटी-छोटी, और जहां पर मछलियां होती हैं आप वहां जाकर ये गोलियां डालाए। दिन कोई भी कर सकते हैं, टाइम मैंने आपको बता दिया, प्रेफरेबल टाइम बता दिया, कोतब काल में करेंगे जो पितरों का समय माना जाता है दोस्तों, उस समय पे करेंगे तो सबसे बेस्ट है। लेकिन अगर आगे पीछे भी हो जाता है उपाय तो सूर्योदय से सूर्यास्त के बीच में कभी भी कर लें। अब आप कहते हैं कि ये जो मछली वाले उपाय हैं, ये बहुत से ऐसे मित्र हैं जिनके घर के आसपास कोई तालाब नहीं होगा, जल का स्रोत नहीं होगा, तो वो ये उपाय नहीं कर सकते। तो उनके लिए एक उपाय अलग से बता रहा हूं, आप इस उपाय को कर लें अगर वो उपाय आप नहीं कर सकते, क्योंकि उस समय पर अगर आपके पास मछलियां कहीं आपके आसपास उपलब्ध ही नहीं है, तो ये उपाय जो मैंने ऊपर बताए इनमें से कोई उपाय आप नहीं कर पाएंगे। अब आपके लिए एक ऑल्टरनेटिव उपाय बता रहा हूं, जो लोग जहां पर मछलियां उपलब्ध नहीं है, भुना हुआ आटा ले लीजिए, क्वांटिटी आपके हिसाब से, आपकी सामर्थ्य के हिसाब से ले लीजिए। जितना भुना हुआ आटा लेंगे उतनी ही शक्कर लेनी है, शक्कर भी पाउडर बना ले तो ज़्यादा अच्छा है। और इसमें थोड़े से काले तिल पीस के डाल लीजिए। इन तीनों चीज़ों को मिक्स कर लीजिए बहुत अच्छे से। आपने मिक्स करने के बाद तीन वृक्ष हैं जो पितृतुल्य माने जाते हैं। इसमें पहला है पीपल का वृक्ष, दूसरा है बेल का वृक्ष और तीसरा है बरगद या बड़ का, जिसको पेड़ भी कहते हैं। इन तीनों पेड़ों में से किसी भी एक पेड़ पर जाकर आप ये जो भुना हुआ आटा, शक्कर और काले तिल आपने पीस के रखे थे, इन सबको मिक्स किया हुआ था, आप वहां पर जाकर डाल दीजिए। ये चींटी और चींटियों के लिए आप डाल दीजिए, वो ये वस्तुएं खा लेंगे तो इन अ वे आपका कंट्रीब्यूशन चला गया, आपकी श्रद्धांजलि चलेगी, क्योंकि आप मछलियों वाला उपाय नहीं कर सकते। एक चीज और ध्यान रखिएगा, जिस दिन भी ये उपाय आप करें, ये उपाय जैसा मैंने कहा कि अगर दिन के समय हो जाए तो बहुत अच्छा है, उसी दिन जिस वृक्ष पर आपने ये सामग्री चढ़ाई थी उसी दिन शाम के समय एक गाय के घी का दीपक, चाहे वो पीपल का वृक्ष है, बेल का वृक्ष है या बड़ का वृक्ष है, जरूर जलाइए। अब इसमें एक चीज बस लास्ट जो आपको ध्यान रखनी है, रविवार वाले दिन पीपल के वृक्ष पर नहीं चढ़ाना। आपको रविवार वाले दिन को छोड़कर बाकी और दिन, अगर रविवार को आपने उपाय करना है तो आप बड़ के पेड़ पे या बेल के वृक्ष पे उपाय कर सकते हैं। रविवार को पीपल के वृक्ष पे उपाय मत करिएगा, बाकी कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। दिन के टाइम आप ये सामग्री डाल दीजिए और शाम के समय एक दीपक जला दीजिए। ये जब दीपक जलाएंगे, ये दक्षिण दिशा में होकर दीपक जलाएं, दक्षिण दिशा की तरफ देखते हुए दीपक जलाएं, क्योंकि दक्षिण दिशा पितरों की दिशा है और पितरों को अपनी तरफ से अपने किए अनकिए जो भी आपने कार्य हैं उनके लिए क्षमा मांगते हुए और उनकी मुक्ति के लिए प्रार्थना करते हुए दीपक जलाएंगे तो आप देखेंगे दोस्तों कि आपको पितृदोष या पितृ ऋण से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं उसका निवारण होगा। दोस्तों आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, बाकी लोगों के साथ भी शेयर करें और चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को पुश करना ना भूलें ताकि समय पर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आ जाए। किसी भी तरह के ज्योतिषीय परामर्श के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करके अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।